नमस्कार सर, Computervidya में आपका स्वागत है।
हाँ सर नमस्ते, आइए, कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया सर।
बताइए सर, कैसे आना हुआ? इस मशीन की अधिक जानकारी चाहिए आपको?
जी सर।
आपके सामने ये जो मशीन आप देख रहे हैं ये tea coffee machine है। Tea coffee machine मतलब हमने तो इसको टी और कॉफ़ी के पर्पज़ से बनाया है, पर इस मशीन में आप टी और कॉफ़ी के अलावा दूसरे भी अलग-अलग प्रोडक्ट निकाल सकते हैं। इस मशीन को आप देख सकते हैं, ये बहुत ही कॉम्पैक्ट और छोटी मशीन है। ये फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है। इसको यूज़ करने के लिए आपको अलग से एम्प्लॉयज़ की आवश्यकता नहीं है। कोई भी एक व्यक्ति जिसको चाय या कॉफ़ी निकालना है वो सिर्फ कप को मैनुअल, अगर आपको कोई काम करना है तो सिर्फ ये कप है, कप को आपको यहाँ पे रखना है और इनमें से कोई एक बटन दबाना है। इसके बाद ये मशीन सारा काम खुद करके देती है। अब इस मशीन की अगर आपको मैं वर्किंग प्रोसेस बताऊं तो वर्किंग प्रोसेस के लिए मैं आपको ये मशीन ओपन करके बताता हूं। सबसे पहले आपको पानी का एक कंटेनर इसमें लगाना है। ये पानी का कंटेनर आपको मार्केट में मिल जाता है। ये 20 लीटर का जार होता है। किसी जगह पे ये 30 रुपए का है, कहीं 20 रुपए का है, कहीं 40 का है, कहीं 50 का है। अलग-अलग सिटी में अलग-अलग प्राइस का है। आप अगर चाहें तो एक कंटेनर इसका खरीद के रख सकते हैं और घर का जो नॉर्मल पानी होता है या आरओ वाटर होता है या आपके टंकी का पानी जो होता है या आपके घर में जो पीने का पानी होता है वो भी इसमें आप डाल सकते हैं। तो आपको सिर्फ वन टाइम ये जार परचेस करना पड़ेगा, ठीक है। इस जार को आप इसमें पानी को डाल दीजिए। इसके बाद आपको ये ऐसे ओपन करना है। अगर इसको बच्चे ओपन ना करें उसके लिए यहाँ पे लॉक दिया हुआ है, आप लॉक करके रख देंगे तो ये ओपन नहीं होगा। आप इसको ओपन करेंगे, इसमें देख सकते हैं तीन अलग-अलग तरह के बकेट दिए हुए हैं। ये तीन बकेट हैं, इसमें से आप तीनों बकेट का अलग-अलग प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने जो किया है, ये office के लिए हम अगर इस मशीन का उपयोग कर रहे हैं तो इसमें हमने टी डाल रखा है और इसमें कॉफ़ी डाल रखा है। और ये जो बीच वाला बकेट आप देख रहे हैं, इस बकेट में हमारा पानी आता है। तो इससे आप तीन तरह का प्रोडक्ट निकाल सकते हैं, पहला टी, दूसरा कॉफ़ी और तीसरा वाटर। हॉट वाटर अगर आपको चाहिए तो आप इससे निकाल सकते हैं।
अच्छा सर, इस मशीन से हम कितने प्रकार के चाय और कॉफ़ी निकाल सकते हैं?
किसी भी प्रकार का, आपके पास सिर्फ उसका रॉ मटेरियल होना चाहिए। अगर आप चाहें तो ग्रीन टी, आप चाहें तो लेमन टी, आप चाहें तो नॉर्मल टी, जो भी आपके पास रॉ मटेरियल अवेलेबल है वो आप इसमें डाल दीजिए, बाकी मशीन आपको प्रोडक्ट निकाल के दे देगी।
क्या हम लोग जूस और सूप निकाल सकते हैं?
नहीं, जूस नहीं निकाल सकते आप, उसके लिए जूस की मशीन अलग होती है। आप अगर इसमें टोमेटो सूप वगैरह चाहें, जैसे आपको टोमेटो सूप चाहिए और कुछ फ्लेवर मार्केट्स में आते हैं रॉ मटेरियल के लॉक्स वगैरह के मैंने ऐड में देखे हैं कुछ, वो जो रॉ मटेरियल है आप यहाँ डाल दीजिए, आपको वो लिक्विड के फॉर्म में जूस आप यहाँ से ले सकते हैं।
सर, यहाँ पर जो टी और कॉफ़ी का कंटेनर दिया हुआ है उसमें हमें क्या-क्या डालना पड़ेगा?
आपको इसमें रेडीमेड पाउच आता है, इसका रेडीमेड पाउच आता है जो 160 रुपये केजी के हिसाब से मिलता है। ये जो अगर आप टी या कॉफ़ी की बात कर रहे हैं, अगर मशीन आप हमसे लेके जाते हैं तो हम आपको इसमें टी और कॉफ़ी, अगर आपको ये दोनों चाहिए तो एक सौ साठ रुपये का टी भी देते हैं और एक सौ साठ रुपये का कॉफ़ी भी देते हैं, जिसमें सारी चीज़ें मिक्स होती हैं, शक्कर, चाय पत्ती, जो भी एक कॉफ़ी या चाय बनाने में लगता है वो सारी चीज़ें इस पाउडर बना के हम दिए हैं। आपको सिर्फ क्या करना है, इस बकेट को बाहर निकालना है। ये ऐसे आप खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। उसके बाद आपको उस बकेट में उस ए, जैसे ये एक, एक केजी का आप पाउडर ले रहे हैं, इसमें ढाई सौ एम एल आप डाल दीजिए, लगभग ढाई सौ एम एल डाल के छोड़ दीजिए, वैसे tea coffee में भी और टी में भी।
अच्छा सर, ये रॉ मटेरियल आपके यहाँ ही मिलेगा या बाहर दूसरे शहर में जहाँ मशीन हम ले जा रहे हैं वहाँ भी मिल जाएगा?
ये बहुत ज़्यादा चलने वाला प्रोडक्ट है, क्योंकि आप देखेंगे आजकल लगभग लगभग सभी जनरल स्टोर, किराना दुकान, हर जगह पे ये मशीन पाई जाती है। office में तो ये मशीन होना कंपलसरी है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें तो चाय हर व्यक्ति की ज़रूरत है। अगर आप सात से आठ घंटा काम कर रहे हैं तो बीच में दो से तीन बार आप चाय पियेंगे, क्योंकि हमारा जो देश है ये चाय प्रेमियों से भरा पड़ा है। तो ये रॉ मटेरियल अगर आप चाहें तो आपके शहर में, आप अगर एक गांव में भी रहते हैं ना, तो आपको वहाँ पे रॉ मटेरियल आराम से मिल जाएगा। ये प्राइस की एक बात होती है, हमसे लेंगे तो हम 160 में देंगे, मार्केट में हो सकता है ये आपको 200 में मिले या 220 में मिले।
अच्छा सर, अब हमें मशीन का लाइव डेमो दिखाइए ताकि हम मशीन को अच्छे से समझ सकें।
ओके, सबसे पहले मैंने आपको जैसे बताया कि आप इनमें पाउडर डाल दीजिए, आप चाहें तो जूस के लिए, टोमेटो सूप वगैरह के लिए भी डाल सकते हैं, लेमन टी या ग्रीन टी, कुछ भी आप डाल सकते हैं। मैंने अभी टी और कॉफ़ी डाल रखा है, ठीक है। ये पानी का कंटेनर है, अब इसको आप ये बंद रहेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं ये हमारी मशीन रेडी है, ठीक है।
अच्छा, कनेक्शन होगा सर बिजली का?
आपको कनेक्शन, बिजली की बात करें तो ये सिंगल फेस ऑपरेटेड मशीन है। आप देख सकते हैं ये घर की बिजली से हमारी जुड़ी हुई है। ये केबल, इसमें काफ़ी लंबा केबल दिया हुआ है, आप इसको ले जाके थ्री पिन सॉकेट में लगा दीजिए। लगाने के बाद आपको मशीन, जैसे ही आप पावर ऑन करेंगे मशीन ऑन हो जाएगी। मशीन में अलग से कोई स्विच नहीं है इसको ऑन करने की।
सर, इसके डिस्प्ले में क्या-क्या डिस्प्ले होगा?
डिस्प्ले में आप देख रहे हैं कि ये जैसे हमारी ये मशीन रेडी है, ठीक है। अब आपको इससे कॉफ़ी निकालना है, चाय निकालना है, ये बता रहा है, ठीक है, कितनी गर्म है, ये सारी चीज़ें इसमें डिस्प्ले में दिखाता है। इसमें यहाँ पे हमने चार ऑप्शन आपको दिखा रहे हैं, coffee, tea, half and hot water. अगर आपको गर्म पानी पीना है तो आप सिर्फ हॉट वाटर पे क्लिक करेंगे, गर्म पानी आएगा। अगर आपको चाय, आधी चाय चाहिए, मतलब जैसे ये हमारे जो आप कप देख रहे हैं, ये कप छोटे साइज के कप हैं, ठीक है। अगर ये छोटे कप में आपको चाय या कॉफ़ी लेना है तो आप पहले हाफ का बटन दबाएंगे, उसके बाद आपको tea coffee या हॉट वाटर चाहिए उसका बटन दबाएंगे। अगर आपको बड़े पैकेट में चाहिए, ज़्यादा चाय चाहिए, तो आप हाफ को नहीं दबाएंगे, डायरेक्ट आप टी या कॉफ़ी को दबाएंगे, ठीक है। मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। ये मेरा एक कप है, इस कप को मुझे बस यहाँ पे ये आप देख रहे हैं ये एरिया जो है, इस एरिया में यहाँ बीच में कप को रख देना है।
कप को रखने के बाद आपको, हमको अगर हाफ चाय चाहिए तो पहले मैं इस हाफ को दबाऊंगा, उसके बाद अगर कॉफ़ी चाहिए तो कॉफ़ी को दबाऊंगा। ये तीन सेकंड के अंदर में चाय, कॉफ़ी या गर्म पानी या जो भी आपको चाहिए, ये तीन सेकंड में आपको निकाल के दे देता है। मतलब जैसे ही आप ये बटन को दबाएंगे, आपका हाथ यहाँ तक जाने में जितना समय लगेगा उतने समय में आपको चाय या कॉफ़ी या जो भी आप मांगे हैं वो निकाल के दे देगी।
सर मुझे आप कप के बारे में बताइए, इसमें क्या क्या वैरायटी है और इसकी क्या प्राइस है?
ये आपके चॉइस के ऊपर है, आपको कॉफ़ी कितनी मात्रा में लेना है, या चाय, कॉफ़ी या टी या कितने मात्रा में लेना है। मार्केट में आपको हर साइज़ के कप अवेलेबल हैं, आप कहीं से भी इसको परचेस कर सकते हैं। हर किराना दुकान में ये मिलता है डिस्पोजल। आप ज़रूरी नहीं है ये कपड़े, ये जो कागज़ का है ये लें, आप चाहें तो इसमें जो प्लास्टिक के कप आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ये कागज़ के कप लीजिए। ये कप जो हैं ये सबसे छोटे साइज़ के, जो ये आप देख रहे हैं, ये छोटे साइज़ के कप 25 पैसे से लेके 30 पैसे तक के आते हैं। इससे ऊपर अगर आप बड़े कप लेने जाते हैं तो बड़े कप जो होते हैं फुल साइज़ के, उनका प्राइस 40 पैसे से लेके 70 पैसे तक का होता है। अलग-अलग शहरों पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी जगह से ले रहे हैं। वो मिनिमम 40 पैसा और मैक्सिमम 70 पैसे के अंदर में आपको मिल जाएगा।
अच्छा सर, हम मशीन खरीदते हैं तो हमें क्या क्या मिलेगा?
आप अगर मशीन खरीदते हैं तो आपको मशीन के साथ हम ये जो आप पाउडर देख रहे हैं, ये एक केजी का टी का और कॉफ़ी का दोनों का आपको हम एक एक केजी का पाउडर रेडीमेड फ्री देंगे मशीन के साथ।
अच्छा सर, मशीन की वारंटी कितनी है?
इस मशीन की वैसे तो ये बहुत छोटी मशीन है, इसमें ख़राब होने वाली कोई चीज़ नहीं है या कोई मेंटेनेंस की चीज़ नहीं है, सिर्फ इसको आपको गिरने से बचाना है। बाकी ये सिंगल फेस में चलती है। अगर ये मशीन को आप पूरा दिन यूज़ करते हैं तो ये मैक्सिमम से मैक्सिमम दो यूनिट की बिजली खाती है। तो इसमें मशीन में मेंटेनेंस में कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आराम से आप इसको कैरी करके रख सकते हैं, सिर्फ आपको इसको गिरने पड़ने से बचाना है।
सर पानी के जार की क्या कीमत होती होगी?
ये जार का जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप रोज़ पानी चेंज करते हैं, वैसे ये जो जार है ये 20 लीटर का जार अगर आप यूज़ करेंगे और आप एक दिन में अगर 50 से 70 कप चाय, कॉफ़ी या हॉट वाटर लेते हैं तो भी ये आराम से 15 दिन चल जाता है हमारे यहाँ। अब आपके यहाँ यूज़ के ऊपर है, अगर आप एक दिन में 200 कप ले रहे हैं तो ये 10 दिन में ख़त्म हो जाएगा। और अगर आप सिर्फ जार खरीदते हैं तो जार का मेरे ख्याल से 200 250 रुपये तक का ये जार आपको मार्केट में मिल जाएगा। इस जार में आपको घर का पानी जो है वो भर के आप इसको बार-बार यूज़ कर सकते हैं।
अब ये बताइए सर, इस मशीन को हम कहाँ कहाँ पर लगा सकते हैं?
ये मशीन अगर आप अपने office में पर्सनल यूज़ के लिए ले रहे हैं तो आप अपने घर पे भी रख सकते हैं, office में भी रख सकते हैं। पर अगर आप इसको business पर्पज़ से सोच रहे हैं, क्योंकि मेरा ये ख्याल है कि ये मशीन business के लिए बहुत ही अच्छी मशीन है। ये मशीन को अगर आपकी कोई किराना दुकान है, आपकी कोई और अलग प्रकार की दुकान है, या आपका रेस्टोरेंट है, या आप कोई ऐसी शॉप चला रहे हैं जहाँ पे लोगों का बहुत आना जाना है, या आप ऐसी जगह आपकी शॉप है या आपका, आपके पास स्पेस है जहाँ पे आसपास चौक चौराहा है या कोई office है या स्कूल कॉलेज है, वहाँ पे आप इस मशीन को रखिए, क्योंकि जहाँ पे लोगों का आना जाना होता है वहाँ पे लोगों को चाय या कॉफ़ी की ज़रूरत होती ही है। ये ऐसा चीज़ है जो बारह महीने चलता है। हमारे यहाँ चाय और कॉफ़ी लोग ठंड में ही नहीं पीते, ये गर्मी में भी पीते हैं, बरसात में भी पीते हैं। तो ये बारह महीने चलने वाली चीज़ है, हर घर की ज़रूरत है, हर व्यक्ति की ज़रूरत है। इसको लेडीज़ जेंट छोटे बड़े में हम कंपेयर नहीं कर सकते, हर व्यक्ति की ये आवश्यकता है चाय या कॉफ़ी। और हॉट वाटर, जैसे अभी आपने कोरोना टाइम में देखा, लोग अपने घर में गर्म पानी पीना पसंद कर रहे थे। आप बार बार अगर पानी को गर्म करते हैं तो आपको ज़्यादा खर्च आता है। अगर आप गैस में पानी गर्म कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा, आपका गैस महंगा है, उससे कहीं सस्ते में। जैसे मैंने आपको बताया, ये पूरे दिन अगर आप मशीन चलाएंगे तो भी दो यूनिट बिजली खाएगा। दो यूनिट मतलब अगर आपके शहर में बिजली का जो बिल है वो छः रुपये प्रति यूनिट है, तो बारह रुपये खर्च करके आप पूरा दिन मशीन को यूज़ कर सकते हैं। मतलब आप समझिए कि आपको गैस में पानी गर्म करने से कहीं ज़्यादा सस्ता पड़ेगा इस मशीन से गर्म पानी लेना, और उतना ही पानी लेना जितनी आपको ज़रूरत है। आपको कहीं स्टोर करके रखने की आवश्यकता नहीं है।
सर, अब हमें मशीन से होने वाले प्रॉफिट के बारे में जानकारी दीजिए।
इसकी अगर आप प्रॉफिट की बात करें, अगर आप business पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया रॉ मटेरियल जो है पाउडर, वो हम आपको एक सौ साठ रुपये के जी में देंगे। अगर आप एक के जी रॉ मटेरियल लेते हैं तो एक के जी में आप 120 कप चाय या कॉफ़ी बना सकते हैं, चाहे कॉफ़ी का लें चाहे चाय का लें। तो एक सौ साठ रुपये में अगर आप 120 कप कॉफ़ी या चाय बना रहे हैं, मतलब ये आपका एक रुपये बीस पैसा से तीस पैसे का खर्च आता है। मतलब ये मशीन जो है एक रुपये बीस पैसा से एक रुपये तीस पैसे के बीच में आपको एक कप चाय या कॉफ़ी देती है। अब उसमें आपको एक्स्ट्रा अगर कोई पैसा लग रहा है तो वो इस कप का पैसा लग रहा है। जो आप मार्केट से परचेस करोगे ये आपको 25 पैसे से लेके 60 पैसे 70 पैसे तक का आएगा। छोटा कप लोगे तो 25 से 30 पैसा, बड़ा कप लोगे तो 40 से 60 पैसा। अब
एक कप चाय बनाने में कितना पैसा लगेगा?
अगर आप पाउडर की जैसे मैंने बात किया, एक रुपये बीस पैसा आपको पाउडर का खर्च आया एक कप में। इसको अगर आप मोटा माटी पचास पैसा भी पकड़ लेते हो तो एक रुपये बीस पैसा प्लस पचास पैसा, एक रुपये सत्तर पैसा आपका खर्च आया। इसके अलावा बिजली बिल तो नहीं के बराबर है, फिर भी एक कप की बात करें तो दो पैसा तीन पैसा बिजली बिल लगा इलेक्ट्रिसिटी का। उसके अलावा अगर आप किसी व्यक्ति को इसमें रखे हो काम करने के लिए, उसको अगर आप एक कप के पीछे दस पैसा भी दे रहे हो तो ओवरऑल भी अगर मैं कैलकुलेशन करूं तो ये एक रुपये अस्सी पैसे से दो रुपये के बीच में एग्जैक्ट खर्चा आएगा।
यदि हम कॉफ़ी की बात करें तो एक कॉफ़ी में हमें कितना मार्जिन मिल सकता है?
अगर आप कॉफ़ी बेचते हैं या चाय बेचते हैं, कॉफ़ी आप ज़्यादा की बेच सकते हैं। जैसे आपके यहाँ शहर में चाय जो होती है, हमारे यहाँ एक कप अगर आप चाय ले रहे हैं ये छोटा वाला तो पाँच रुपये में बिकता है और बड़ा कप लेते हैं तो दस रुपये में बिकता है। वैसे आजकल हर जगह चाय की कीमत दस रुपये कप हो गई है, पाँच से दस रुपये के बीच में, कहीं सात रुपये कहीं आठ रुपये। कॉफ़ी की बात करें तो छोटा कप कॉफ़ी भी आप आठ रुपये दस रुपये में बेच सकते हैं। बड़े कप को आप आराम से पंद्रह रुपये में बेच सकते हैं कॉफ़ी को, क्योंकि कॉफ़ी का रेट कहीं ज़्यादा है मार्केट में। तो चाय की बात करें, अगर आप पाँच रुपये में भी एक कप बेच रहे हैं तो आपको बनाने में एक रुपये अस्सी पैसे का खर्चा आ रहा है और बेचने के लिए आप इसको पाँच रुपये में बेच सकते हैं कम से कम में। और अगर आप अच्छी जगह पे हैं, आपका लोकेशन अच्छा है और आसपास लोगों की भीड़ ज़्यादा है, तो आप इस चाय को सात रुपये या आठ रुपये में भी बेच सकते हैं। अगर आप सात रुपये में बेचते हैं तो पाँच रुपये नेट प्रॉफिट है एक कप के पीछे। और मुझे यकीन है चाय जैसी चीज़ जो है ये दिन भर में आराम से सौ कप आप बेच सकते हैं। आठ घंटा अगर आप काम करते हैं आराम से सौ कप आप चाय के बेच सकते हैं। सौ कप के हिसाब से आपका पाँच सौ रुपये एक दिन का इसमें नेट प्रॉफिट इस मशीन से आपको मिलेगा। कॉफ़ी की बात करें तो कॉफ़ी में आपको आठ रुपये का छोटा कप बेच रहे हैं तो आपको छः रुपये प्रॉफिट आ रहा है। उस हिसाब से छः सौ रुपये आप सौ कप के पीछे आराम से प्रॉफिट निकाल सकते हैं।
सर, इस मशीन को हम business के लिए कौन-कौन से दुकान में लगाकर business कर सकते हैं?
जैसा कि मैंने आपको बताया, आप इसको आपका एरिया कौन सा है उस पर डिपेंड करता है। अगर आपके आसपास स्कूल कॉलेज है, गवर्नमेंट office है, या आपकी शॉप कोई किराने की शॉप है, बस आपके आसपास लोगों का आना जाना हो, आपके दुकान के सामने या घर के सामने से अगर लोगों का आना जाना है, चहल पहल ज़्यादा है, तो आराम से आपका ये business रन करेगा।
मशीन को खरीदने के लिए क्या करना होगा?
मशीन को आप हमसे ऑनलाइन मंगा सकते हैं। पंद्रह हज़ार प्लस जीएसटी मशीन का प्राइस है। इस मशीन को आप कुछ एडवांस पेमेंट करके, जैसे दो हज़ार तीन हज़ार रुपये अगर आप एडवांस पेमेंट करते हैं तो ये मशीन आपको कैश ऑन डिलीवरी के रूप में आपके घर तक आ जाएगी। घर आने के बाद आप मशीन को चेक कर लीजिए, चेक करके आप पूरा पेमेंट डालिए, साथ में ट्रांसपोर्टिंग का पैसा दीजिए, आपको मशीन आपके घर पे पहुंच के मिल जाएगी।